आज हम लोग mathematics में class 9 का chapter polynomial बढ़ेंगे तो polynomial में exercise 2.1 और 2.2 हम पहले वाले वीडियो में आप लोग को पढ़ा दिये थे आज हम लोग पढ़ेंगे exercise 2.3 तेकि question क्या है first कि find the remainder when x cubed plus 3x squared plus 3x plus 1 इस divided by first कितना है x plus 1 मतलब कि x plus 1 से जब x cubed plus 3x squared plus 3x plus 1 को divide देगा है तो remainder कितना आएगा तो इसको इसको सुर्फ़ाइब करेंगे जो divide जाए जिसके divide देना है उसको हम जिलो कर देगे तो x plus 1 equal to 0 कर दिये अब plus 1 है तो side minus 1 x का मेनु आगिया minus 1 अब x cubed plus 3x squared plus 3x squared plus 3x plus 1 जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ minus 1 put कर दिजी x का value और solve करेंगे तो जो answer आगा वही इमिंटर आजाएगा तो x का value minus 1 put कर दियेंगे हाँ पर यहाँ भी minus 1 put कर दियेंगे यहाँ sorry 3x squared दो बाड इसा गया था फिर हाँ 3x का value minus 1 फिर plus 1 तो कितना हाजएगा minus 1 का cube minus 1 minus 1 का square कितना हो जाएगा plus minus minus 3 by 3 तो minus 1 3 by 3 जाएगा 3 minus 3 plus 1 plus minus 3 cancel 1 1 हो जाएगा cancel तो कितना हाएगा 0 तरि मिंटर हो जाएगा 0 सेकंड देखते हैं x minus 1 by 2 है तो इक्वल टो क्या कर देंगे 0 minus 1 by 2 तो उससाइड plus 1 है x का मेरू आगिया 1 by 2 और x cube plus 3 x square plus 3 x plus 1 x का value 1 by 2 put कर देंगे तो यहाँ x है तो 1 by 2 x पर 2 हो जाएगा 3 का 3 x का value 1 by 2 square x square x का value इतना पूट कर देंगे 1 by 2 or plus 1 तो 1 का cube क्या 1 2 का cube के ता हो जाएगा 2 2 जा 4 4 2 जा 8 1 का cube हो जाएगा 1 2 2 जा 4 3 x 1 से multiply कर देंगे तो 3 by 2 plus 1 1 by 8 plus 3 by 4 plus 3 by 2 plus 1 यहाँ हुद का पूट कर जाते हैं LCM सब का value जिजिए तो आजाएगा 8 8 में 8 से divide देंगे तो 1 1 में 1 से multiply कर देंगे 4 में 8 से divide देंगे 2 और 2 में 3 से multiply कर देंगे 6 8 में 2 से divide देंगे प्रबर वीजे कितना रहे गए? 8 में 1 स्टिक्वैट नेगे, तो 8 आ, 8 में 1 को मुटिप्लाइक कितना रहे है सबको अटबर कि गिया, तो तो 1 में 8 आटबर कितना रहे है 20, 20 में 6 आटबर में, 26 में 26, 26 आवन कितना गया 27, 5, 1 कंसा हो गया थर्ड दखिए X से इभाइद देना है, X equal to 0, आग XQ plus 3X square plus 3X plus 1, X का value 0 put कर देजिए, यहाँ यह X का value 0 कर देजिए, यहाँ 0, 0 का cube 0, 0 cash का 0 आग 9, 0 into something 0, 3 में 0 से करें हो, इतना अन्सर आगा? 1, लग X से जब इभाइद देंगा, तो कितना जाए गे रिमेंडर? 1 तो इस टाइप से जो दो question बचा इसको आपको अर्पे बनाएगे क्या बन जाएगा? Question number 2 है Find the remainder when x q minus ax square plus 6x minus a is divided by x minus a x minus a equal to हुम लोग 0 कर लेंगे minus में a है तो उस टाएगा plus में x equal to कितना गे? a अब है x q minus ax square plus 6x minus a तो x का value a put कर देंगे a q हो जागा यहां भी x का value a put कर देंगे यहां भी x है तो value a put करेंगे a q हो गया a square में a से multiply कर देंगे तो a q 6a minus a यह तो बनो plus minus का ऐंसल 6a में से a minus करेंगे तो इतना बेरख फाइड है इस exercise का last question 3, check better 7 plus 3x is a factor 3x2 plus 7x, मतलब कहड़ा है कि check पीचिए 7 plus 3x क्योड़ा है, 3x2 plus 7x का factor है कि नहीं, तो सबसे पहले हम करेंगे 7 plus 3x equal to कर लेंगी 0, और यहां से x का value find करेंगे, और वही x का value इसमें put करेंगे, अगर 0 आगया, तो factor होगा, अगर 0 नहीं आए, तो factor नहीं होगा, प्लस 7, तो सबसे आगया माइनस में, इन 2 में 3 है, तो आज़ा आगया, x का value आगया, माइनस 7 by 3, अब 3x3 plus 7x, तो x का value put कर दिजिए, माइनस 7 by 3, अब दिखिए, 7 का cube याद रखना है, कितना होता है, 7 का cube होता है, 343, 3 का cube कितना हो जागा, 3, 3, 9, 9, 3, 27, यहां करेंगे, प्लस माइनस माइनस 7 समय जाओ जागा, 49 by 3, इसमें से डिफाइट देंगे, तो कितना है जागा, 9, तो माइनस 343 by 9, माइनस 49 by 3, एसमें दे लिजे, 3 का जाओ, 9, 9, 9 में 9 से डिफाइट जाओ, 1, 1 अदे की 43 से मुल्टिप्लाइट कर देंगे, तो 3, 43, 3 में 9 से तर कितना है, 3, आप 3 में मुल्टिप्लाइट करेंगे हम लोग, 49 से तर कितना है, 9, 3, 4, 37, 2, 3, 4, 12, आप 2 कित दाएगा, माइनस काई, तो कितना है, 7, 3, 10, 4, 4, 8, 1, कितना है, 9, 3, 1, 4, 1, कितना दाएगा, 5, 3, 1, कितना दाएगा, 4, by 9, तो 0 नहीं आया, तो factor नहीं हो गया, answer क्या हो देगा, 9, तो friends, आज हम लोग exercise 2.3 कंप्लीट कर लिए, आगे के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे exercise 2.4, तब तक आप लोग exercise 2.1, 2.2 और 2.3 को अच्छे से सोल करिएगा,